नवसका क्वास्टो मेरा नाम है मुकीत और आज मैं बता हूँगा तूसिटरप में और पांचो कोगण तूसि इससे बना हुआ इस तूसिटर४ के बारवे इसलिए आप लोगों पास रिखेश्ट है इस वीडियो को लाच तक देखते हुए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेजिए आईडवेदिक में तूलसी एक इंपोर्टन रोल अउपसर्ब करता है तूलसी को आईडवेदिक में सब से लोगप्रियों रूप से जाना जाता है क्योंकि एज तूलसी है तूलसी को आईडवेदिक में हाजारों बरसों से विविन्यों रोग के लिए उपयोग किया जाता है दोस्तों यह जो तूलसी है वो बहुत टाइप का होता है जयते कि हॉली तूलसी बहुत टाइप का हुथ हो सकता है तो आज में बाता हूंगा जो तूलसी है उसको क्या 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 काम में आता है और कैसे यूप किया जाता है दोस्तों तूलसी में बहुत कुछ लोगों का उप्चर करने का समतरा है जहते कि तूलसी पेक को मजबूत करता है और सांस की जो बिमारी होता है उस बिमारी को ठीक कर्ट में बहुत मदद करता है यह तूर्सी तूर्सी की पत्तियों कहीं तरह की भुखार के लिए एक बितिष्ट इलाज है बरसात के मौसम में जब डेंगो और मेलरिया होता है उसके बज़े से जो बुखा राता है उस रोगों के खिलाब तूल्सी बहुत काम करता है या फिर जो साधारन बुखार है जैसे की कोल्ड की बज़ते जो बुखार आता है उसको काम करने के लिए भी ये जो तूल्सी ये बहुत मदद करता है तूल्सी आयर्वेदी कॉप सिरप में एक महत्पर्ण उपदान है तूल्सी ब्रंकाइटीज और आश्ताव में जो वलगा में उसको जुटाने में मदद करता है तूल्सी पत्ते को चवाने से सर्दी जो साधरन सर्दी है और पुलू से रहात मिलता है ये एक तूल्सी का बहुत बढ़ा गुन है तूल्सी गले में जो खारा साथ है उसको भी ठीक करने में बहुत मदद करता है गले में खारा साने पर तूल्सी पत्ते के साथ उबला हुआ पानी पिया जा सकता है या पिर तूल्सी पत्ते के साथ उबला हुआ पानी से जो गारगल होता है वो कर सकता है एक करने से गले में जो खारा साता है वो ठीक हो जाता है तूर्सी डिस्पिराटोरी डिसुडार यानि कि जो सोजन पुनानी में विकार होता है उसके लिए भी एक महत्पुन्न भूमी का पलन करता है हानी और अध्रक मिस्ट्रित तूर्सी पत्ते ब्रॉंकाइटीज आस्सामा या फिल इंफ्लुन्जा खासी और सोज़दी के लिए एक उपा है लॉम और साधरान नामक मिस्ट्रित जो तूर्सी होता है उसका निसकासन भी इंफ्लुन्जा में तुरंद रहा देता है तूर्सी किट्नी इस्टोन के लिए भी यूज़ गिया जा सकता है किट्नी इस्टोन के मामने बे तूर्सी पत्यक के रॉस और सायद के साथ नियमित रूप से 6 माहिने तर लिया जाता है तो जो मुत्रपत के माध्धम से किट्नी इस्टोन को निकाल लेता है Heart disorder यानि कि जो हिदर का रोग है या फिर उनसे उत्पन कमजोरी में तूलसी एक मात्पुन प्वाप फिलता है यह जो तूलसी है यह कोलिस्टोल का जो इस्तर है उसको काम कर देता है तो उसके बज़े से या हाट का या फिर हिदर से उत्पन जो कमजोरी है उनसे राज मिलता है तूलसी को इस्ट्रेथ यानि जो तानाव में उसके लिए यूज़ किया जा सकता है तूलसी को एपाडोजन या फिर एंटी इस्ट्रेथ का एजेंट माना जाता है सम्प्रतिक रिशाच में पाता चला है कि तूर्सी तानाब के खिलाब एक महत्पन सुरब सा प्रोधान करता है तानाब के खिलाब आप लोग 12 तूर्सी फत्तों को जिन में चाबा कर खा सकते हो इसके बज़े से आपका जो ब्लाड है वो पूरा फ्यूरीफार रहेगा यानि कि जो तूर्सी है वो ब्लाड को भी सुद्ध कर देता है माउत अल्थर के लिए भी तूर्सी एक प्रभाबी उपाई है तूर्सी फत्ते चाबाने ते माउत अल्थर का इस्तिती ठीक हो जाता है इनसेत वाइड यानि कि जो कीडों से काटने वाला जगा पर एक चमाच ताजा तूर्सी फत्ते के रत लागाने ते उस जगा को ठीक कर देता है या फिर तूल्सी का जो जाड़ों होता है तो जाड़ों को पेस्ट करके उस जागा में लागा नेते उस जागा को धिरे धिरे ठीक कर देता है यह तूल्सी का एक बहुत बड़ा गुन है इस किंड यह तोड़ा इस्तनिय रुप से दाद या फिर तर्चा में होने वाले रोग के लिए भी तूल्सी पाता के जो रास है वो बहुत फाइदेवांद है तूल्सी दातों का रोगों के लिए भी एक उपजगी उपाई है तूल्सी पाते को धूप में सुका कर उसको पाउडर बना कर दातों में ब्रास कर सकते हो उसके बाईवांदेवांदेवांदेवांदेवांदेवांदेवांदेवांदेवांदेवांदेवांदेवांदेवांदेवांदेवांदेवांदेवांदेवांदेवांदेवां तूलसी तूलसी चला जाता है, और आपको ठंडर प्रदन करता है तूलसी और चंदल मिस्त्रित पेश्ट तुल्सी आइडी सुझार, यानि कि जो आखों का भिकर है उसके लिए भी उजगिया जा सकता है जो लोग रातों में काम दिखता है या थी कर देखने ही पाते जिसको नाइट ब्लाइडनेस कहते हैं उसने भी तुल्सी यूज़ गया जाता है जो किष्ण तुल्सी यानि जो काली तुल्सी है उसका दो बुन्त रात में सोने से पहले आगों में दो बुन्त लगा सकता हो यह जो नाइट ब्लाइडने से यह आमतर रुपे विटाइमिन ए का कमी से होता है इसलिए जो किष्ण तुल्सी या फिर जो काले तुल्सी है उसका दो बुन्त नाइट में सोने से पहले लगाने से जो नाइट ब्लाइडनेस है ओ धीरे धीरे ठीक हो जाता है दोस्तो एसा तूलसी का प्रातमिक उप्चाद अभी मैं बाताना वनो एज इंट्रस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट इधार लिखा है my type of Tulsi extract और क्या-क्या काम में आता है वह भी लिखा है antiviral, antivacterial और increased body resistance को increase करता है पांचोव बदा आया है पांचोव बगार Tulsi से बना होगा है तुलसी क्या कौनसा कौनसा Tulsi दिया गया है जैसे कि थादरन Tulsi यानि कि जो खोली Tulsi है उसको दिया गया है रामा तलसी को दिया गया है काली Tulsi यानि कि जो पिछना Tulsi बोलता है उसको भी दिया गया है जंगली Tulsi यानि कि जो बना Tulsi बोलता है उसको भी दिया गया है और लेमन Tulsi को भी दिया गया है ये जो डोसे से 1-2 drops, 3-4 time daily ये लिखा है लेकिन डॉक्टर को पूछ की लेना है, कैसे लेना है, और इंडिकेशन क्या है, एंटी वेक्टरियाल, एंटी मेक्रोवेल, या फिर एंटी ऑक्सिदेंट, एंटी वायोटी, एंटी कॉक, पोल्ड, फिवार, और वेस्ट, प्यूरि तूलसी ड्रॉफ है, इसका अंदर 30 ml तूलसी ड्रॉफ है, कुछ ऐसे तरह का तूलसी ड्रॉफ दिखने को मिल जाएगा, दोस्तों, इसका कोई साइड वेक्ट भी नहीं है, पानी के साथ मिला के पी सेकते हो, और ये टोटाली 100% सेफ, दोस्तों, ये था तूलसी के बारे म बेसिक जान करी, और इंटर तूलसी ड्रॉफ क्या-क्या काम में आता है, अब ये मैं बाता दिया, अगर इस वीडियो को आप लोगों आच्छा लगा, तो वीडियो को लाइक कर दिजिए, सियार कर दिजिए, और अभी दब मेरे चैनल को साब्स्राइब नहीं किया, तो ज